दिस्मिल्लारह्मान ररहीम, लास्ट लेक्चर में हमने डिसकस किया के वट अर्था कास्ट आफ इंफलेशन और स्पेसिफिकली वी फोकस्ट आन कास्ट आफ एक्सेटेड इंफलेशन अब हम उस टॉपिक को कंटिनुव करेंगे लेकिन इस लेक्चर के अंदर एक तो मैं अन नेक्स लेक्चर में जो है वो हम पॉजिटिव जो साइड है इंफलेशन की वो कंटिनुव करेंगे तो इस लेक्चर में हम दोनों चीजों को डिसकस करेंगे जो कास्ट है फर्दर अनेक्सपेक्टेड इंफलेशन के और फिर जो इंफलेशन के पॉजिटिव साइड हो सकत कि जो debt payments होती है चाहे वो principal amount है चाहे उसके उपर interest है ये दोनों के दोनों जो है ये nominal terms में fix किये जाते है अगर तो inflation rate high हो और वो expected भी हो तो expected inflation चैन-फिशर hypothesis के तुरू जो आप पढ़ चुके हैं nominal interest rate को effect करता है तो इसका मतलब ये है कि अगर expected inflation rate high होगा तो फिर तो nominal interest rate होगा फिर तो cost adjust हो गया debt का मैं बात कर रहा हूँ unexpected का और unexpected की एक example मैंने पिछले lecture में दी थी कि for example लोगों के जहन में ये था कि inflation rate 10% होगा next year तो 10% inflation के हिसाब से nominal contract हो गया या nominal interest rate set हो गया अब practically जब अगला साल आया तो inflation rate 16% हो गया तो 6% inflation extra हो गया इसे हम कहेंगे unexpected ये जो unexpected है अब इसका problem ये है कि ये अब interest rate में adjust नहीं हो सकता क्योंकि interest rate साल के से पहले इस साल के जिसके लिए contract हुए उसके start होने से पहले हो जाता है तो वो तो nominal term में fix हो गया maybe 10% inflation rate के हिसाब से हुआ हो लेकिन 16% के हिसाब से नहीं हुआ तो जो extra 6% आ गया है उससे क्या होगा real value of debt काम हो जाए तो किसको फाइदा हो गया बारवर को जिसने debt repay करना है उसको तो 6% का benefit हो गया लेकिन वो जो lender था जिसने ये lend की हुई थी amount उसने 10% के ह असाब से interest charge किया जबकि actually interest rate जो inflation rate वो 16% हो गया और उसकी base पे जाहर actually interest rate बढ़ना चाहिए था लेकिन अब actual interest rate नहीं बढ़ रहा तो lender को loss हो गया तो एक redistribution हो गई wealth की from lender to borrower बारवर को extra resources real farm में मिल गया lender को loss हो गया तो ये एक redistribution of wealth हो गई जो किसी economic efficiency की base पे नहीं होई बलक कि वो एक unexpected inflation rate की वज़ा से हुई जो कि society के लिए beneficial नहीं है इसी तरीके से pension होती है या कोई भी और fixed contract अब fixed contract सिरफ debt का नहीं होता fixed contract salary का भी होता है जो एक permanent job की उपर होते हैं लोग या even contractual job की उपर होते हैं उनकी at least one year की pay fix होती है इसी तरीके से pensioners की pension fix होती है एक साल बाद बले change हो जाती है especially government के budget को ले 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 तो government के implies की salaries जो है वो budget में हमोमन change होती है तो फिर अगले budget तक वो उसी level पर constant हो जाती है अब जब एक साल inflation की expectation लेते हुए income बढ़ाई जाती है जब actual inflation उससे ज्यादा हो जाता है तो जो जिनकी salary है या जिनकी pension nominal term में fix है उनकी purchasing power कम हो ज example हम 2023 की ले सकते हैं जब 2023 के लिए fiscal year 2022-23 जिसे हम कहते है basically fiscal year 23 इसका जब budget बना तो expected inflation rate था 11.5% तो 11.5% के हिसाब से salaries को adjust किया गया लेकिन practically जो 2023 में inflation हुआ वो more than 30% था तो अगर 11% के हिसाब से salaries increase हो और actual inflation rate 30% हो जाए तो salary percent की चूंकि वो fixed contract के अंदर है उनकी purchasing power गिर जाएगी हाँ जो वो businesses जो अपनी product की price inflation के साथ साथ बढ़ा सकते हैं उन्हें ये problem नहीं है और ये भी unexpected का मसला है क्योंकि expected होता तो पहले ही salary शायद ज्यादा बढ़ा दी जाती है अब हम चलते हैं inflation के क्या positive side हो सकती है तो एक positive side ये है कि जो unexpected होगा again वोई बात जो last मैंने point बोला कि wages या salaries real में कम हो जाती है इसी का एक positive aspect लिया है और वो positive aspect ये है कि जब unexpected inflation high होता है तो चूंकि wage contract कम inflation की base पे होए होते हैं actual में inflation ज्यादा हो जाता है तो real wage गिर जाती है real wage गिरती है तो farms labor की demand बढ़ाते हैं क्योंकि labor सस्ती हो गई और उनका cost of production कम हो जाता है तो उसे एक फाइदा ही हो सकता है कि firms अपनी चीजों की कीमते speed से ना बढ़ाएं और दूसरा labor ज्यादा demand करने से employment क्रियेट होगी और business activity जो है वो ज्यादा उसके अंदर नशद नमा होना शुरू हो जाएगी तो ये इसका एक positive effect है इसी तरीके से government के लिए एक फाइदा है inflation का वो क्या है वो ये है कि government का debt सबसे ज्यादा है मतलब यहाँ लोगों का तो कर्ज होता ही है लेकिन government तो बहुत बड़ा बारवर है तो पाकिस्तान के अंदर जो है वो trillion of rupees का कर्ज है पाकिस्तानी government का तो जब इतना ज्यादा कर्ज होगा तो हमने अभी थोड़ी देर पह फाइदा हो जाता है तो इसका मतलब है inflation rate ज्यादा होने का government को फाइदा होता है और government को जब फाइदा होता है तो वो indirectly effect पूरे मुलक का भी होता है और वो यह है कि जब inflation बढ़ता है तो government का debt nominal terms में तो अपनी जगा पे है और उसकी interest payments भी अपनी जगा पे constant हैं लेकिन real value of debt ज देखते हैं मसलना debt को real value में देखते हैं या debt to GDP ratio देखते हैं तो वो बहुत ज़्यादा पाकिस्तान में नहीं बढ़ता उसकी एक बड़ी वज़ाई है कि inflation rate इतना ज्यादा हो जाता है कि government के debt की real value काम हो जाती है तो इसका government को फाइदा होता है इसी तरीके से जो demand pull inflation होता है demand pull यानि कि जो demand ज्यादा होने की वज़ा से होता है जिसको हम बात में detail में भी discuss करेंगे तो जब aggregate demand ज्यादा हो गई उस वज़ा से ज्यादा हुआ उसका फाइदा ये है कि जब वो demand pull inflation ज्यादा हो तो जो producers हैं उनकी anticipation होती है कि अब businesses ज्यादा चले उसकी वज़ा से consumers ही की तो demand ज्यादा है वो ज्यादा price देने के लिए भी willing हो जाते हैं तो business activity ज्यादा चल पड़ती है इसी तरीके से inflation का एक और positive effect ये है कि जब inflation rate बहुत ज्यादा हो और farms का cost of production बढ़ता ही जा रहा हो और ये वक्त आ जा जा रहा हो और ये वक्त आ जाए कि फार्म्स जो है तो फिर ऐसी सूरत हाल में या ऐसे मुलकों में जहां बहुत ज़्यादा inflation होता है वहां फिर farms अपना production की technology चेंज करने का सोचते हैं ऐसा input combination तर्तीब देते हैं कि उनका cost of production कम हो जाए यानि कि price की farm में तो inputs की value कम नहीं औरी cost कम नहीं औरा वो अपना technology ऐसी change करने की कोशिश करते हैं कि उनका cost of production कम हो जाए और ये economic और technological efficiency लाता है country के लिए जो overall economy के लिए beneficial है Thank you